नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Namo Guruvani Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। पशु परिचर की भर्ती के सिलेक्शन के वास्ते कौन कौन सी बुक पढ़ें, best book कौन सी है, इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं पूरा बताने वाला हूं। इस वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जिस तरीके से हाल ही के अंदर जो एग्जाम ले रही है उसमें क्वेश्चन का जो जो पूछ रही है वो पैटर्न बहुत ही डिफरेंट टाइप का है। प्रीवियस ईयर के पेपर को देखते हुए एनालिसिस किया गया कि एनालिटिकल अप्रोच के क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहे हैं। तो सबसे पहले आइए हम यहाँ पर चर्चा करते हैं कि जो पशु परिचर की भर्ती उसका एग्जाम का पैटर्न पार्ट ए के अंदर आपको 105 क्वेश्चन 105 नंबर के मिलने वाले, पार्ट बी के अंदर आपको 45 क्वेश्चन आपको 45 नंबर के रहने वाले, और दोनों को अगर मिला के अगर देखें पेपर में टोटल क्वेश्चन आपको यहाँ पर 150 मिलेंगे, 150 नंबर के। इन्होंने जो टाइम दिया है परीक्षा की जो अवधि वो तीन घंटे, इसका मतलब 180 मिनट के अंदर आपको 150 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। अब उन्होंने syllabus भी डिफाइन कर रखा है कि जो 105 क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो राजस्थान राज्य के विशेष संदर्भ के साथ में माध्यमिक स्तर माध्यमिक स्तर के सामान्य ज्ञान जिसमें जिसमें दैनिक विज्ञान और गणित, उसके साथ में उन्होंने डिफाइन कर रखा है सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला और यहां पर करंट के क्वेश्चन आपको पूछने वाले। पार्ट बी के अंदर टोटल जो आपको 45 क्वेश्चन मिलेंगे उन्होंने ये बिल्कुल डिफाइन कर रखा है कि पशुपालन के संबंधित आपको नॉलेज होना चाहिए, एनालिटिकल अप्रोच के क्वेश्चन आपको ज्यादा पूछेंगे, पशु विज्ञान इसका मतलब आपको यहां पर पशुओं के बारे में पूरा नॉलेज होना चाहिए, ये 45 क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अब आइए सबसे पहले अगर बुक्स की अगर बात करते हैं तो हम सबसे पहले step by step part A की बात करते हैं कि सर हम गणित कहां से कैसे पढ़े, कौन कौन सी ऑथेंटिक बुक है। ये एग्जाम आपका टेंथ स्टैंडर्ड का है, दसवीं योग्यता का है, दसवीं पास का है। यहां पर सबसे पहले आपको दसवीं तक अगर आपको यहां पर अगर मार्क्स अगर गणित में लेने हैं तो दसवीं तक की आपको गणित पढ़नी पड़ेगी। और मार्केट के अंदर इस बुक्स का नाम है दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नाम से मिलेगी, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर। आपको टेंथ स्टैंडर्ड तक आपको बुक्स पढ़नी है, उसमें पूरा कॉन्सेप्ट के साथ में, थ्योरी के साथ में बिल्कुल आपको कॉन्सेप्ट मिलेगा। अगर ये बुक्स नहीं पढ़ना चाहते हैं तो मार्केट के अंदर और देर की अंक गणित के नाम से, और उनका राइटर का नाम है दोस्तों आर एस अग्रवाल, तो आप ये भी बुक प्रीफर कर सकते हैं। दूसरा यहां पर अगर बात करते हैं दैनिक विज्ञान जो है वो आपको पार्ट ए के अंदर दे रखा है। दैनिक विज्ञान के लिए मैंने खुद ने दोस्तों पशु परिसर के लिए हैंड रिटन नोट्स, हस्तलिखित नोट्स मैंने यहां पर निकाल दिए। ये नोट्स आपको बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न के अंदर आपको मिलेंगे। पहला जो पैटर्न मिलेगा आपको दोस्तों थ्योरी के साथ में बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट के साथ में बनाया है, बायोलॉजी के नोट्स आपको मिलेंगे, क्लास नोट्स। उसके बाद में आपको भौतिक विज्ञान के आपको यहाँ पर जो है वो क्लास नोट्स मिलेंगे। फिर उसके बाद में अगर बात करते हैं रासायनिक विज्ञान केमिस्ट्री की, मैंने यहाँ पर जो है बहुत अच्छे से डिफाइन किया है। और यहाँ पर जो एनालिटिकल अप्रोच के जो क्वेश्चन आते हैं पर्यावरण के संबंधित, पर्यावरण को भी मैंने यहाँ पर डिफाइन किया है। इन अगर इन बुकों को अगर आप लोग बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बोलते हैं, क्लास नोट बिल्कुल हैंड रिटन नोट्स हैं, या फिर आप लोग क्या कर सकते हैं दसवीं तक की।
दसवीं तक की जो विज्ञान की जो बुक आती है मार्केट के अंदर, और वो भी विज्ञान की जो बुक है, इसका मतलब यहाँ पर एनसीईआरटी बेस पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, अगर आप लोग ये बुक ये पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आपका जो है कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर अगर बात करते हैं दोस्तों राजस्थान जीके की अगर बात करते हैं, राजस्थान जीके के लिए मार्केट के अंदर दोस्तों राजस्थान अध्ययन के नाम से बुक मिलती है और उसके भाग है, भाग वन, भाग टू, थ्री और फोर। इसके अंदर आपको आर्ट एंड कल्चर, इसके बाद में ज्योग्राफी और हिस्ट्री की अगर बात करते हैं सामाजिक अध्ययन के साथ में बहुत अच्छे से डिफाइन कर रखा है। और ये भी बुक जो है दोस्तों वो एनसीईआरटी बेस पर है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों तो ये जो part one, part two, part three है ना, इसमें बिल्कुल थ्योरी के साथ में, बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ में बता रखा है। और ये जो बुक आपको मार्केट में मिलेगी ये भी दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नाम से आपको मार्केट में बिल्कुल मिल जाएगी। थ्योरी अच्छे से पढ़िए, क्वेश्चन आपके बिल्कुल सेट हो जाएंगे। या फिर अगर बात करते हैं दोस्तों मार्केट के अंदर राजस्थान जीके के नाम से लक्ष्य की बुक आती है, लक्ष्य की बुक को भी आप लोग प्रीफर कर सकते हैं। अब दोस्तों पार्ट ए के अंदर अगर बात करते हैं करंट का यहां पर डिफाइन कर रखा है कि सर हम करंट के लिए कौन कौन सी बुक पढ़ें, तो सबसे पहले अगर बात करते हैं दोस्तों राजस्थान मूमल के नाम से मार्केट के अंदर एक बुक आती है जो बिल्कुल आपको जो प्रॉपर तरीके से थ्योरी के साथ में कॉन्सेप्ट भी आपको वो डिफाइन करेगी, टू द पॉइंट फैक्ट भी आपको वहां पर मिलेंगे कि डेली रूटीन के अंदर करंट कैसे आता है। या फिर आप लोग दूसरी प्रीफर कर सकते हैं दोस्तों राजस्थान क्रोनोलॉजी, राजस्थान क्रोनोलॉजी, इन दोनों में से आप लोग कोई भी बुक प्रीफर कर सकते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट दे रखा है, शानदार तरीके से आप उसको जो है वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बिल्कुल पढ़ सकते हैं। अब दोस्तों मेन मुद्दे की बात है कि सर पार्ट बी को हम तैयार कैसे करें, क्योंकि पार्ट बी के अंदर पशु विज्ञान का वहां पर पूछेगा कि पशु विज्ञान पशु के संबंधित वहां पर पूछेगा। सबसे पहले मार्केट के अंदर दोस्तों बुक बहुत अच्छी है, हस्तलिखित जो है, हस्तलिखित ये नोट्स हैं, क्लास के नोट्स हैं, और राइटर का नाम है दोस्तों मोतीराम सर। मार्केट के अंदर बुक मिल जाएगी आपको। या फिर अगर ये बुक नहीं लेना चाहते हैं तो आप दूसरा भी अगर आप प्रीफर करना चाहते हैं तो पशु विज्ञान के संबंधित, पशु विज्ञान के संबंधित उनकी बुक निकल चुकी है। राइटर का नाम है लक्ष्मण राजपुरोहित सर, लक्ष्मण राजपुरोहित सर। इन्होंने भी पूरा जो है syllabus को बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट डिफाइन कर रखा है। तो पार्ट बी को भी आप लोग बहुत अच्छे से इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये जो बुक है ना, ये बुक आराम से आप लोग जो है मार्केट में अगर अवेलेबल है, आप ऑथेंटिक बुक पढ़िए, पूरा के पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। और कोई भी किसी प्रकार की अगर क्वेरी हो दोस्तों, आपके स्क्रीन के सामने मेरे कॉन्टैक्ट नंबर चल रहे हैं, आपके जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने जो है वो टेलीग्राम का लिंक डाल दिया, आप वहां पर मुझसे जुड़ सकते हैं। कोई किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो, you just tell me. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।